Find the equivalent capacitance between terminal A and B for the given arrangement of dielectric and plate. ठीक है, सो प्लेट एरिया यहाँ पर ए लेना है, that means ये जो अपर प्लेट आप देख रहे हैं इसका एरिया ए है और लोअर प्लेट का भी एरिया ए है। ठीक है, अब क्या किया गया, इस रीजन को पहले दो पार्ट में वर्टिकली डिवाइड किया गया इस तरह से। ठीक है, फ्रंट व्यू उसका अगर देखेंगे तो इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया। ठीक है, सो फर्स्ट पार्ट जो लेफ्ट साइड है इसमें के वन dielectric फिल किया गया जिसका dielectric कांस्टेंट के वन है। ठीक है, ठीक है, इसको फिल किया गया मटेरियल को यहाँ पर जिसका dielectric कांस्टेंट के वन है, और जो राइट पार्ट है इसको फर्दर हॉरिजॉन्टली दो पार्ट में डिवाइड किया गया। ठीक है, मिड वे है ना, ये लाइन आप देख रहे हैं। ठीक है, सो इसके नीचे dielectric constant K three fill किया गया और ऊपर में जो dielectric फिल किया गया इसका dielectric कांस्टेंट के टू है। ठीक है, और ये सेपरेट मिड वे है, that means यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस जो है डी बाई टू है और यहाँ से यहाँ भी डी बाई टू है। ठीक है, ये डिस्टेंस डी है। सो इसका हम लोग को equivalent capacitance निकालना है। तो सबसे पहले आइडेंटिफाई कीजिए इसमें capacitor कितना बन रहा है। सो capacitor हमारे पास कितना बन रहा है, एक capacitor तो ये बन रहा है सी वन, दूसरा capacitor यहाँ पर सी टू बन रहा है, तीसरा capacitor यहाँ पर सी थ्री बन रहा है। ठीक है, अब ये capacitor कैसे है, सीरीज पैरेलल में कैसे हम लोग उसको ड्रॉ करेंगे। सो देखिए, सबसे पहले देखते हैं इस capacitor, ये जो capacitor सी टू बन रहा है इसका एक प्लेट अपर और इस capacitor का एक प्लेट जो ऊपर में है, ठीक है, ये दोनों कॉमन कनेक्टेड है ए के साथ। ठीक है, सो that means इसको हम लोग इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, this is, ठीक है, किसके लिए, इस के टू के लिए, इस प्लेट के लिए, सॉरी इस capacitor के लिए एंड इस capacitor के लिए कॉमन है। सो कॉमन यहाँ पर हमने ए लिख दिया। Then B के साथ इस capacitor का जो लोअर capacitor यहाँ पर बन रहा है के थ्री dielectric के साथ, इसका एक टर्मिनल और इस प्लेट का, इस capacitor का एक प्लेट का कॉमन कनेक्शन बी के साथ है। ठीक है ना, सो यहाँ पर हम लोग इस तरह से लिख देते हैं, then यहाँ पर हम लोग इस तरह से एक कॉमन कनेक्शन दे देते हैं। ठीक है, कहाँ पर, यहाँ बी पर। ठीक है, सो इसमें के वन। अब देखिए ये capacitor के टू जो बन रहा है इसका एक प्लेट यहाँ पर है लोअर और इस capacitor का अपर प्लेट कॉमन है। ठीक है, सो that means ये capacitor और ये capacitor क्या है, सीरीज में है। ठीक है, सो यहाँ पर एक capacitor प्लेट हमने ये बनाया। ठीक है, उसके बाद यही प्लेट इसके साथ भी है, सो हमने इस तरह से बना दिया। ठीक है, और दोनों इस तरह से कॉमन कनेक्टेड है। सो that means ये जो capacitor बन रहा है और ये capacitor जो बन रहा है ये क्या है, सीरीज में है, ये दोनों सीरीज में है, इनके कॉम्बिनेशन के साथ ये पैरेलल में है। ठीक है ना, यहाँ पर सो यहाँ पर लिख देते हैं के टू और यहाँ पर के थ्री। ठीक है, this capacitor is C one, this is C two and this is C three. ठीक है, अब आते हैं हम लोग फॉर्मूला के ऊपर। सो जनरल फॉर्मूला जो होता है epsilon naught A divide by D, यही होता है, D is the separation for the capacitor. So यहाँ पर एरिया कैसे यूज होगा, सो देखिए यहाँ पर एरिया पर आते हैं। सो देखिए इस तरह से है, अगर देखिएगा इसका पूरा व्यू देखिएगा सो इस तरह का बनेगा ये।
ठीक है ना, इस तरह का, ठीक है। सो यहाँ बीच से इस तरह से डिवाइडेड है। सो that means जो ये जो प्लेट, सॉरी ये जो capacitor है सी वन, इसमें एरिया कितना यूटिलाइज हो रहा है, एरिया यूटिलाइज हो रहा है, उसको मिड वे डिवाइड किया गया है ना, लेफ्ट साइड और राइट साइड ये दोनों इक्वली डिवाइड है, यहाँ से यहाँ तक लेंथ और यहाँ से यहाँ तक लेंथ इक्वल है, ठीक है। सो that means ये जो एरिया होगा ये ए बाई टू होगा, ठीक है, और ये जो प्लेट है इसका एरिया जो होगा ये वाला that is also A by two, ठीक है। सो इस capacitor के लिए जब फॉर्मूला हम लोग लिखेंगे तो उसमें area A by two put करेंगे, इसमें भी area A by two put करेंगे, और ये capacitor के लिए एरिया ए बाई टू, इसके लिए सेपरेशन डी, इसके लिए सेपरेशन डी बाई टू, इसके लिए सेपरेशन डी बाई टू, ठीक है। सो सी वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, C one capacitor C one K one epsilon naught area A by two then divide by D, separation पूरा डी यूज होगा। So K one epsilon naught A divide by two D, ये तो इसका हो गया, ठीक है। सिमिलरली हम लोग सी टू लिखेंगे इसके लिए। सो इसके लिए क्या हो जाएगा, dielectric कांस्टेंट के टू है, epsilon naught area again A by two, ठीक है, divide by D by two separation. So formula क्या बन गया, K two epsilon naught A divide by D, ठीक है। सिमिलरली सी थ्री का निकाल दीजिए। सो सी थ्री क्या हो जाएगा, K three epsilon naught A by two divide by D by two, so epsilon naught A divide by D, ठीक है। अब ये C two C three series combination है, देखिए यहाँ पर सीरीज में है ना, ये क्या है, सीरीज है, ठीक है, और इसके साथ ये पैरेलल में है, ठीक है। सबसे पहले इसका सीरीज कॉम्बिनेशन निकालिए। So let's say it is C S, तो सी एस का वैल्यू क्या हो जाएगा, C S equal to C one C two divide by C one sorry C two C three, C two C three divide by C two plus C three, इन दोनों का निकाल रहे हैं ना हम लोग, इसका और इसका, ठीक है। सो सी एस का वैल्यू equivalent capacitance इन दोनों का ये होगा, ठीक है। सो वैल्यूज अगर पुट करते हैं हम लोग, सो वैल्यूज पुट करते हैं, सो देखिए के टू के थ्री, ठीक है, epsilon naught A divide by D, epsilon naught A divide by D, ठीक है, डिनोमिनेटर में दोनों का ऐड करेंगे, so epsilon naught A divide by D common ले लेते हैं, ब्रैकेट में के टू प्लस के थ्री, ठीक है। So epsilon naught A divide by D cancel हो गया, so K two K three epsilon naught A divide by D divide by K two plus K three, ठीक है, ये आ गया। अब इसके साथ पैरेलल में है सी वन, ठीक है, सो पैरेलल में है, सो नेट टोटल capacitance अगर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, सी वन पैरेलल कॉम्बिनेशन है, सी एस के साथ ये पैरेलल में है, सो पैरेलल में so C one plus C S हो जाएगा, ठीक है।
सो सी वन का value K one epsilon naught A divide by two D plus इस वैल्यू को पुट कीजिए K two K three epsilon naught A divide by D divide by K two plus K three, ठीक है ना। सो यहाँ से कॉमन ले लेते हैं epsilon naught A divide by D, ठीक है। So epsilon naught A divide by D हमने कॉमन ले लिया, सो ब्रैकेट में क्या बच गया K one by two plus K two K three divide by K two plus K three, ठीक है। सो ये आपका नेट equivalent capacitance आया गिवन अरेंजमेंट के लिए, ठीक है।